दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं। आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के लाल परेड ग्राउंड से 108 संजीवनी एंबुलेंस एवं जननी एक्सप्रेस का लोकार्पण किया। इस दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लोगों को संबोधित किया और इन एंबुलेंस का और जननी एक्सप्रेस का लोकार्पण किया। आपको बता दें कि इस लोकार्पण कार्यक्रम के दौरान उन्होंने स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों से बात की और इन तमाम व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी लेने की भी बात वहां पर की गई। जिस समय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये कहा कि शिकायत का मौका ना मिले क्योंकि मामा इस समय खतरनाक मूड में है। ये बयान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दिया है। एंबुलेंस का लोकार्पण करते हुए उन्होंने ये कहा कि लोगों की ज़िंदगी बचाने का मिशन है, आ, मात्र एंबुलेंस के लोकार्पण का कार्यक्रम नहीं है, ये बीमार बहन और भाइयों की ज़िंदगी बचाने का महाअभियान है। तो अपने इन बयान के साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज 108 एंबुलेंस और जननी एक्सप्रेस का लोकार्पण किया है। साथ ही अधिकारियों को ये निर्देश दिए हैं कि तमाम जिम्मेदारियां और तमाम चीज़ें अच्छी तरीके से उनका निर्वहन किया जाए और जिनको भी जननी एक्सप्रेस और एंबुलेंस की जो सुविधाएं दी जानी हैं, जो मरीज़ रहेंगे उनको प्रॉपर तरीके से इन तमाम सुविधाओं का लाभ मिल सके और कोई शिकायत न मिलने के भी सख्त निर्देश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंच से दिया है। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। इंडियन रेलवे कैटरिंग एवं टूरिज्म कॉरपोरेशन लिमिटेड ने स्वदेश दर्शन विशेष पर्यटन ट्रेन का संचालन पूरे देश में शुरू कर दिया है। इसी क्रम में Madhya Pradesh के तीर्थयात्रियों के लिए आईआरसीटीसी 5 जून को रीवा शहर से स्वदेश दर्शन विशेष पर्यटन ट्रेन वैष्णो देवी के साथ उत्तर दर्शन यात्रा के लिए रवाना करेगी। ये ट्रेन Madhya Pradesh के रीवा, जबलपुर और रानी कमलापति स्टेशनों से होते हुए जाएगी, जहां से यात्री इस ट्रेन में सवार हो सकेंगे। आपको बता दें कि सात रातें और आठ दिनों की इस यात्रा में हरिद्वार, ऋषिकेश, अमृतसर और वैष्णो देवी के दर्शन स्थलों पर लोगों को भ्रमण कराया जाएगा। तमाम सुविधाएं इन ट्रेन इस ट्रेन में रखी गई हैं। खाने से लेकर नाश्ता, तमाम चीज़ें, कंफर्ट क्लास है, तमाम सारी चीज़ें इन ट्रेन में सुविधाओं के साथ रखी गई हैं। और 5 जून से ये ट्रेन शुरू होने वाली है, जो कि रीवा, जबलपुर और रानी कमलापति स्टेशन से होते हुए गुजरेगी।
दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.